आप देख रहे हैं SK Study Point Siliguri का class 10 West Bengal board का Theorem स्पेशल एपिसोड्स, और हम लोग आज कवर करने जा रहे हैं प्रमेय नंबर 9। इस प्रमेय में आप देखिए, सिद्ध कीजिए कि यदि दो वृत्त एक दूसरे को परस्पर स्पर्श करें तो स्पर्श बिंदु दोनों वृत्तों के केंद्रों को मिलाने वाली सरल रेखा पर स्थित होगा। इसी प्रमेय को दूसरे तरह से भी लिखा जाता है, एग्जाम्स में कभी-कभी अलग करके भी किया जाता है, थोड़ा सा लैंग्वेज चेंज कर दिया जाता है, कभी वही स्पर्श कर रहा है इस तरह से लिखा गया रहता है, तो आप कंफ्यूज नहीं होइएगा। तो ऐसा भी हो सकता है कि प्रमाणित कीजिए कि यदि दो वृत्त एक दूसरे को स्पर्श करते हैं कि दोनों वृत्तों के केंद्र और स्पर्श बिंदु समरेखीय होते हैं, यह क्वेश्चन है। प्रमेय नंबर 9 आप देख रहे हैं वेस्ट बंगाल बोर्ड CLASS 10 के लिए। इस प्रमेय को समझने के पहले आपको प्रमेय नंबर 7 को समझना होगा। आई बटन में देख लीजिए, लिंक दिया गया है, उसको क्लिक करके प्रमेय 7 को भी आप समझ सकते हैं। अगर प्रमेय 7 आपके दिमाग में बैठा हुआ है तो प्रमेय 9 को समझने में दिक्कत नहीं होगी। प्रमेय 7 में आपने पढ़ा है कि यदि किसी वृत्त की स्पर्शक स्पर्श बिंदु गामी अर्धव्यास पर लंब होती है, यह आपने पढ़ चुका है। प्रमाणित कीजिए कि वृत्त की स्पर्शक स्पर्श बिंदुगामी अर्धव्यास पर क्या होती है, लंब होती है, यह आपने पढ़ चुका है प्रमेय नंबर 7 में। ठीक है, तो आप अपने स्क्रीन पर भी देख पा रहे होंगे क्या पढ़ा था आपने। एक आपने देखा है कि वृत्त है, वृत्त है और वृत्त के नीचे देखिए, वृत्त के साइड में देख लीजिए क्या हो रहा है, एक स्पर्शक है। यह प्रमेय आपने 7 में सीख चुका है। तो अभी वाला जो प्रमेय है उसमें देखिए दो वृत्त है, देख लीजिए दो वृत्त, एक बड़ा और एक छोटा, और इन दोनों वृत्तों को आपस में सटा दे रहे हैं, देखिए स्पर्श कर रहा है। ठीक है, दोनों वृत्त एक दूसरे को स्पर्श कर रहा है। तो यह जो है इसका अर्धव्यास और यहाँ पे अर्धव्यास, देखिए दोनों को अगर मान लीजिए इस लाइन को अगर मैं टच करा देता हूँ तो यह एक बिंदु हो गया, यहाँ पे एक बिंदु हो गया और यहाँ पे एक स्पर्श बिंदु हो गया, है ना। तो यह बताना है कि यह तीनों पॉइंट एक ही रेखा पर स्थित होगा, यह क्वेश्चन है। आप चाहें तो डायग्राम इस तरह से भी बना सकते हैं, आप चाहें तो नहीं इस तरह से बनाना चाहें तो इस तरह से भी डायग्राम बना सकते हैं। ठीक है, तो बेहतर होगा इस तरह का डायग्राम आप ना बनाएं, इसी तरह का डायग्राम बनाएं। आप हैंड से बनाया हुआ स्क्रीन पर डायग्राम भी देख पा रहे होंगे, उस डायग्राम को देखकर आप बनाने की कोशिश कीजिएगा। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। डायग्राम आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। सबसे पहले आप दो वृत्त बना लीजिएगा।
दो वृत्त बना लीजिएगा, पहला वृत्त पी केंद्र वाला और दूसरा वृत्त क्यू केंद्र वाला, ठीक है, दोनों एक दूसरे को टच कर रहा है आर बिंदु पर। फाइन। अब आपको लिखना है दिया गया है या गिवन लिखना है। पी और क्यू केंद्र वाला दो वृत्त एक दूसरे को और आर बिंदु पर स्पर्श करते हैं, पहले लिख दीजिए। टू प्रूफ लिखिए या रिक्वायर टू प्रूफ लिखिए। हिंदी में लिखना है तो प्रमाणित करना है लिखिए। पी आर और क्यू एक रेखीय है यह साबित करना है, या फिर इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि पी आर तथा क्यू एक रे एक सरल रेखा पर स्थित है। ठीक है, डायग्राम में आप देख पा रहे होंगे। रचना क्या करना है, कंस्ट्रक्शन, पी आर को मिला दीजिए, ठीक है, केंद्र बिंदु बड़े वाले वृत्त का और छोटे वाले केंद्र बिंदु, छोटे वाले वृत्त का केंद्र बिंदु को आर बिंदु से स्पर्श बिंदु पर दोनों एक दूसरे से मिल गया। ठीक है, W W W dot S K study point Siliguri dot com उस पर जाकर आप रजिस्टर कर लीजिए, ताकि अगर आप समझना है तो वीडियो देखिएगा SK Study Point Siliguri के यूट्यूब चैनल पर, और पढ़ना चाहते हैं प्रमेय तो आप वेबसाइट पर जाकर उसको पढ़ सकते हैं, उसका प्रिंट आउट लेकर स्टडी कर सकते हैं। और आने वाले समय में जो भी स्टडी मटेरियल है उसको भी आप SK Study Point Siliguri website पर जाकर पढ़ाई कर सकते हैं।
तो प्रमाण में देखिए, आप प्रमेय नंबर सेवन को एकदम याद करके रखें। प्रमेय नंबर सेवन आपके दिमाग में है। आप जान रहे हैं कि दो वृत्त है और दोनों वृत्त एक दूसरे को आर बिंदु पर स्पर्श कर रहे हैं। इसका मतलब हो गया कि आर बिंदु पर इन दोनों का एक उभयनिष्ठ स्पर्शक होगा। ठीक है, सेवन नंबर का प्रमेय आपको याद होगा कि अगर एक वृत्त है उसको एक रेखाखंड टच कर रहा है, मतलब वो स्पर्शक हो गया, और वहां पर क्या होगा, स्पर्शक स्पर्श बिंदुगामी अर्धव्यास पर लंब होती है, यह आपको पता है। तो मान लेते हैं यहाँ पर एस टी क्या है, एक स्पर्शक, उभयनिष्ठ स्पर्शक है जो दोनों वृत्तों को आर बिंदु पर स्पर्श करता है। इसका मतलब क्या हो गया, पी केंद्र वाला वृत्त पर एस टी स्पर्शक हो गया और स्पर्श बिंदु से खींचा गया अर्धव्यास जो है उसका पी आर, स्क्रीन पर आप डायग्राम देख रहे होंगे, अलग करके मैंने दिखाया है, तो वहां पर आप देख रहे हैं तो एस टी क्या हो गया, स्पर्शक हो गया, पी आर क्या हो गया, उसका अर्धव्यास हो गया। तो इसका मतलब क्या हो गया, पी आर एस टी पर लंब है या एस टी पी आर पर लंब है, आप लिख सकते हैं। फिर इसी तरह से आप क्यू केंद्र वाला वृत्त को ले लीजिए, छोटे वाले वृत्त को, इसमें भी देखिए एस टी क्या है, स्पर्शक है, फिर क्यू आर क्या है, अर्धव्यास है। तो इसका मतलब हो गया कि स्पर्श बिंदु से खींचा गया अर्धव्यास क्यू आर जो है वह एस टी पर लंब है या एस टी क्यू आर पर लंब है।
ठीक है, इसलिए हम लोग क्या बोल सकते हैं, पी आर और क्यू आर एक ही सरल रेखा पर स्थित है, हम लोग बोल सकते हैं। क्यों? क्योंकि आप देख रहे हैं आर बिंदु दोनों में कॉमन है, तो पी आर और क्यू आर एक ही सरल रेखा पर स्थित है, तो हम कह सकते हैं अर्थात पी आर और क्यू बिंदु एक रेखीय हैं। ठीक है, और लास्ट में आप प्रूव्ड लिख दीजिएगा या प्रमाणित लिख दीजिएगा। तो इस तरह से हम लोग प्रमेय नंबर नाइन को कंप्लीट करते हैं। उम्मीद कर रहा हूँ आप लोगों को समझ में आ गया होगा। कोई भी क्वेश्चंस या कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट जरूर कीजिएगा। लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। इम्पॉर्टेंट प्रमेय है, इसको बार-बार लिख लिख कर प्रैक्टिस कीजिएगा, डायग्राम भी सही से बना के प्रैक्टिस कीजिएगा। Thank you very much for watching.